दोस्तों, Sunday Brunch के तीसरे episode में आपका स्वागत है। तो हर Sunday की तरह इस Sunday भी हम सबसे बड़ी news stories को बारीकी से discuss करेंगे। इस हफ्ते Social media पर Blue Tick War चल रहा है और Meta के CEO Mark Zuckerberg Twitter की तरह Blue Tick बेच रहे हैं। UPI ने Singapore में officially entry कर ली है और Shark Tank पर दूसरों को funding देने वाले Sharks खुद भी funding उठा रहे हैं। तो बिना किसी देरी के चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और हाँ, एक और बात, अगर आप किसी खबर के बारे में जानना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर रेफर करके डिस्क्रिप्शन में दिए गए न्यूज चैप्टर से डायरेक्टली उस टाइम स्टैम्प पर जा सकते हैं। स्वागत है आपका Startup Analyst पर, जहां हम बिजनेस, स्टार्टअप्स और एंटरप्रेन्योरशिप से जुड़े वीडियोस बनाते हैं। Meta के फाउंडर Mark Zuckerberg ने मेटा वेरीफाइड लॉन्च किया है। ये premium subscription Twitter blue launch होने के सिर्फ 10 दिनों के बाद ही लॉन्च हुआ है। इस पर ट्विटर ने एक मीम से रिप्लाई भी किया हुआ है। 9 फरवरी को ट्विटर ने अपना premium subscription service Twitter blue को इंडिया में लॉन्च किया। ट्विटर ब्लू से Blue Tick तो ऐड हो गई होगा, साथ ही साथ ट्वीट्स को एडिट भी कर सकते हैं आप और लंबे लंबे वीडियोस भी डाल सकते हैं और 50% एड्स भी कम होते हैं इससे। वेबसाइट यूजर्स को हर महीने छह सौ पचास रुपए चुकाने होते हैं और एंड्रॉइड या फिर आईओएस ऐप यूजर्स के लिए ये रकम होगी नौ सौ रुपए। जब मस्क ने ट्विटर को खरीदा था, वो ट्विटर को एक फ्री स्पीच का प्लेटफॉर्म बनाना चाहते थे, लेकिन ट्विटर का मेन रेवेन्यू एडवर्टाइजिंग द्वारा आता है और इसीलिए मस्क का मानना है कि इसके कारण ट्विटर पूर्ण रूप से आजाद नहीं हो सकता। इसीलिए मस्क ने ट्विटर ब्लू के सर्विस के लिए चार्ज करने का फैसला किया। सिर्फ दस दिन बाद Social media के सबसे बड़े बाहुबली Meta ने मेटा वेरीफाइड का ऐलान किया, जिससे एक वेरीफाइड बैज और अकाउंट सपोर्ट दिया जाएगा। फिलहाल इसे ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में लॉन्च किया गया है और जल्द ही दूसरे देशों में भी इसे लॉन्च किया जाएगा। लेकिन हाँ, आपको बता दें कि Meta के नीचे फेसबुक, इंस्टाग्राम, मैसेंजर जैसे कई सारे Social media ऐप्स आते हैं और आज Meta का मेन रेवेन्यू एडवर्टाइजिंग से आता है, जो धीरे धीरे कम होता जा रहा है। अगली खबर मस्क की ही कंपनी से है, जो कि न्यूज से हटने का नाम नहीं ले रही है। दिन ब दिन ChatGPT का हाइप बढ़ता जा रहा है। हालांकि मस्क ने 2015 में ओपन एआई शुरू किया था, उन्होंने 2018 में कंपनी के बोर्ड से रिजाइन कर दिया था। मस्क खुद अपने कंपनी से कई लोगों को ओपन एआई में लेकर आए थे और इनमें से एक थी Mira Murati, जो आज ओपन एआई की CTO हैं। पिछले हफ्ते एक और Indian origin executive Neil Mohan YouTube के CEO बने हैं। लेकिन जहां नील इंडिया में पैदा हुए थे, मीरा का जन्म अमेरिका में हुआ था, सैन फ्रांसिस्को में। उन्होंने डार्टमाउथ के थायर स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग से बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग की डिग्री पूरी की और उसके बाद वो 2013 में टेस्ला में सीनियर प्रोडक्ट मैनेजर बनी थी। वो 2016 में लीप मोशन नाम की कंपनी में VP of product and engineering भी बनी और 2018 में उन्होंने ओपन एआई ज्वाइन किया। मई 2022 यानी कि 2022 में चार साल बाद उन्हें ओपन एआई का CTO बनाया गया। अब वो ओपन एआई के रिसर्च, प्रोडक्ट और पार्टनरशिप पर काम कर रही हैं। लेकिन हाँ, CTO होने के बावजूद उन्होंने ओपन एआई के गलत इस्तेमाल पर कई सवाल उठाए हैं। अगली खुशखबरी सरकार के UPI इकोसिस्टम से है। सरकार के real time retail payment system यानी कि UPI और Singapore के PayNow को इंटीग्रेट किया गया है। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास और मॉनेटरी अथॉरिटी ऑफ Singapore के मैनेजिंग डायरेक्टर रवि मेनन ने एक इवेंट में इसे लॉन्च किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और Singapore के प्राइम मिनिस्टर ली सैन लूंग भी वर्चुअली उपस्थित थे। इस लॉन्च से दोनों के बीच में रेमिटेंसेस और भी तेजी से होंगे। मतलब कि अगर किसी के परिवार का सदस्य Singapore में रहता है और उसे पैसे भेजने हैं तो ये काफी आसान हो जाएगा, बिना बैंक डिटेल्स को शेयर किए हुए हो सकता है। उसकी जगह वर्चुअल पेमेंट एड्रेस के इस्तेमाल से आप पैसे भेज सकते हैं। आरबीआई के मुताबिक Singapore भारत के टॉप चार रेमिटेंसेस मार्केट में आता है। छह दशमलव पांच लाख भारतीय लोग Singapore में रहते हैं। ये UPI के लिए वाकई में बहुत बड़ा कदम है, क्योंकि आगे जाकर भारत के पेमेंट सिस्टम की ललकार क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स में की जाएगी। और इस साल भारत जी ट्वेंटी समिट भी होस्ट करने वाला है, जिसमें Singapore भी आमंत्रित किया गया है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि आईएमएफ के चीफ क्रिस्टलिना जॉर्जिवा ने अपने स्टेटमेंट में कहा कि दुनिया को इंडिया के UPI और central bank digital currency CBDC जैसे डिजिटल पेमेंट मेथड से सीखना चाहिए। वाकई में इंडिया अपना नाम काफी बड़ा कर रहा है इस UPI के मामले में। अगली खबर इंडिया के स्टार्टअप इकोसिस्टम से है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इंडिया दुनिया का थर्ड लार्जेस्ट यूनिकॉर्न हब है। ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप मेंटोर या फिर जीईएम के national entrepreneurship context index report के मुताबिक इंडिया इक्यावन देशों में चौथे स्थान पर है। इस रिपोर्ट में इंडिया को 6.1 का स्कोर दिया गया है, यानी 6.1 का, और 2019 यानी 2019 में एनईसीआई स्कोर 5.8 था और 2020 में ये 6.0 का स्कोर था। लेकिन 2021 में ये स्कोर और भी गिर गया और इंडिया को सोलहवां रैंक दिया गया था। अब इस एनईसी इंडेक्स में 12 एंटरप्रेन्योरियल कंडीशंस को परखा जाता है, जैसे कि सरकार की नीतियां, फिस्कल माहौल, प्रोफेशनल और कमर्शियल इंफ्रास्ट्रक्चर, समाज के तौर तरीके वगैरह वगैरह वगैरह। और 36 एक्सपर्ट्स को चुना जाता है जो अलग-अलग देशों के इकोनॉमीज को कंपेयर करके स्कोर निकालते हैं और वहां हमारा इंडिया काफी अच्छा स्कोर कर रहा है। Bengaluru based startups fresh to home ने सीरीज डी फंडिंग राउंड में 104 मिलियन डॉलर रेज किए हैं। पिछले 12 महीने से इंडिया में फंडिंग विंटर चल रही है और स्टार्टअप को फंडिंग मिलना कम हो गई है। इस बीच फ्रेश टू होम ने सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट राउंड क्लोज किया है, जिसमें Amazon Smbhav venture, iron pillar, Investcorp, investment corporation of Dubai और एसेंट कैपिटल भी मौजूद थे। Fresh to home operationally profitable है और एक शहरों में ऑपरेट कर रहा है। दुनिया भर के ले और बिजनेस रीस्ट्रक्चरिंग के बीच Sharks के बिजनेस भी खबर में आ रहे हैं। जी हाँ, जहां एक और Sharks Shark Tank पर दूसरे कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहे हैं, वो खुद भी फंडिंग रेज करने की कोशिश में है। पीयूष बंसल लेंस कार्ट के लिए क्रेस्ट कैपिटल नाम की प्राइवेट इक्विटी फर्म से फंडिंग उठाने की बात कर रहे हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक लेंस कार्ट 100 मिलियन डॉलर की फंडिंग रेज करने जा रहा है। अगर ये डील पक्की हुई तो लेंस कार्ट का वैल्यूएशन 4 बिलियन डॉलर हो जाएगा और ये क्रिस कैपिटल की अब तक की सबसे बड़ी फंडिंग होगी। और पीयूष अकेले नहीं है, टेक्सास में बसी अमेरिकन कंपनी मैच ग्रुप भी इंडिया में स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट करने जा रही है। मैच ग्रुप का टोटल मार्केट कैप ग्यारह दशमलव आठ पांच बिलियन डॉलर का है और उनके पोर्टफोलियो में सबसे मशहूर डेटिंग कंपनीज जैसे कि Tinder, Hinge, Match, OK Cupid, Plenty of Fish और आर टाइम है। अब इसी से आप समझ चुके होंगे कि हम किस शार्क की बात करें। गेस व्हाट? यस, जी हाँ, मैच ग्रुप शादी डॉट कॉम में इन्वेस्ट करने जा रहा है, जो कि मित्तल साहब की कंपनी है और पिछले कई महीने से बातचीत चल रही है और फिलहाल फाइनल स्टेज में बातचीत हो रही है, जहां तक है कि ये डील होने वाली है। और अनुपम ने भी कहा था कि कंपनी अगले फिस्कल साल में पब्लिक भी हो जाएगी। Shark Tank में ओएल नाम की एक कंपनी आई थी जिसके फाउंडर श्रेयान दागा ने कहा था कि वो 22 बिलियन डॉलर की दुनिया की सबसे बड़ी एडटेक कंपनी बायजूस को खरीदना चाहते हैं। और उन्होंने ये भी कहा था कि एक एक करके धीरे धीरे सारी एडटेक कंपनीज गिरने वाली हैं और उनकी भविष्यवाणी सच होती हुई नजर आ रही है। एडटेक की हालत वैसे ही खराब चल रही है। इंडिया के ज्यादातर एडटेक यूनिकॉर्न जैसे कि Byju's, Unacademy, Upgrade, Vedantu, Lead School घाटे में चल रहे हैं। अनअकैडमी 2848 करोड़, अपग्रेड 600 करोड़, वेदांतु छह सौ छियानवे करोड़, लीड स्कूल तीन सौ संतानवे करोड़। फिजिक्स वाला को छोड़ के बाकी सारे के सारे एडटेक की हालत बहुत ही खराब है। एक तरफ फिजिक्स वाला के फाउंडर अलख पांडे शादी के फेरे ले रहे हैं तो दूसरी तरफ एडटेक सेक्टर को चक्कर आ रहे हैं। अब बायजूस से एक और खबर सुनने को मिल रही है कि वो व्हाइट हैट जूनियर को बंद करने की सोच रहे हैं और ये टेक क्रंच ने अपने रिपोर्ट में बताया था। हालांकि बायजूस ने ऑफिशियली कहा है कि व्हाइट हैट जूनियर को कोई बंद नहीं कर रहा है, बल्कि उसे ऑर्गेनिक ग्रोथ के लिए ऑप्टिमाइज किया जा रहा है। 2020 में बायजूस ने व्हाइट हैट जूनियर को 300 मिलियन डॉलर में एक्वायर किया था। व्हाइट हैट जूनियर को लोगों से बहुत ही ज्यादा क्रिटिसिज्म मिला एडवर्टाइजिंग के लिए और ज्यादा पैसे लेने के लिए, और कंपनी ने जून में 300 एम्प्लॉइज को फायर भी किया था। एक चीज जो फिलहाल गिर रही है वो है अडानी के स्टॉक्स। जब से हिंडनबर्ग रिसर्च ने रिपोर्ट पब्लिश किया है तब से अडानी के स्टॉक्स में सिर्फ गिरावट ही गिरावट दर्ज की जा रही है और गिरते ही जा रहे हैं वो। अडानी को अपने मार्केट वैल्यू में कुल मिलाकर 11 लाख करोड़ का नुकसान हुआ है। गौतम अडानी जो दुनिया के दूसरे सबसे अमीर शख्स थे, आज वो दुनिया के पहले 25 अमीर लोगों की लिस्ट में भी नहीं है। उनका नेटवर्थ 40 बिलियन डॉलर का है और आगे शायद और भी कम होने वाला है। तो दोस्तों आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमने ये नई सीरीज शुरू की है जिसमें हम हर रविवार को ब्रंच के वक्त आपके लिए बड़ी-बड़ी खबरों की कहानियां लेकर आएंगे। उम्मीद है कि आपको हमारे बाकी वीडियोस की तरह ये भी आपको पसंद आएगा। सो दोस्तों अगर आप ऐसे ही टॉपिक पर वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।